Hello guys welcome back to the channel again Delhi 93 vlogs एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। भाई, अगर आप लोग मेरे पुराने व्यूअर ना तो आप लोगों को पता होगा, मैंने कुछ टाइम पहले वीडियो बनाई थी things that can break your deal जिसमें मैंने अपनी गाड़ी के सारे पॉजिटिव साइड बताई थी brezza की, जो जो पॉजिटिव चीज़ें हैं। तो नेगेटिव भी बनाना बनता है तो आज की वीडियो में इसके सारे negative points देखेंगे। और ऐसा नहीं है कि एल एक्स आई और जेड एक्स आई में अलग अलग मिलेंगे। मैं ऐसे कुछ दस, नौ दस चीज़ें बताऊँगा, जो एल एक्स आई से लेके जेड एक्स आई प्लस तक टॉप एंड जो इसका वेरिएंट आता है, उसमें सेम सारी चीज़ें मिलेंगी। तो वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया चीज़ के बारे में बताना चाहता हूँ। ये है भाई गुड क्वालिटी का tyre foam spray. Tyre foam spray भाई आपने बहुत सारे देखे होंगे, लेकिन ये कुछ यूनिक है। ये देखो, ऐसा कुछ अभी देखो मैंने स्प्रे मार के दिखाया और टायर की कंडीशन ऐसी थी। मैं एक बार आपको लाइव भी करके दिखा देता हूँ। तो अभी इसे अप्लाई कैसे करना है भाई? वन फीट की दूरी से इसे सर्कुलर फॉर्म में घुमाना है ऐसे, इस तरीके से। अच्छे से शेक कर लेना है और इसे सर्कुलर फॉर्म में घुमाना है। जैसे कि आपको अप्लाई हो गया और इसमें एक चीज़ बहुत अच्छी है भाई कपड़े वगैरह से साफ़ करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती, अपना छोड़ दो और उसके बाद ऐसा कुछ आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा इसका। तो यार भाई गुड क्वालिटी का टायर फोम स्प्रे। तो भाई इस स्प्रे की सारी डिटेल आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, अमेजोन का लिंक भी मिल जाएगा, इनका व्हाट्सअप नंबर भी मिल जाएगा। अगर आप चाहो तो आप जाकर ले सकते हो मेरे लिंक से। वीडियो को करते हैं स्टार्ट, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो कर लाइक, अगर वीडियो अच्छी लगी तो शेयर करें, कमेंट कर ज़रूर बताएँ जो भी आप लोग करना चाहते हैं। तो वीडियो को करते हैं स्टार्ट। फर्स्ट negative पॉइंट से भाई इसकी हम बात करते हैं, वो है इसके पैनल गैप्स। ये देखो, दिख रहे हैं, देखो साइड से पूरी मतलब उंगली अंदर चली जाती है। और ये देखो बैक साइड में भी डिग्गी की तरफ आ गया मैं, ये देखो इतने अजीब लगते हैं ना भाई दूर से दिखने में। देखो इसकी बैक साइड से दिखाता हूँ, इसकी डिग्गी की तरफ ही देखो ब्लैक लाइन आपको दूर से अलग ही दिख रही है, दिख रही है। देखो मेरे साइड में वॉक्सवैगन पोलो भी खड़ी है, इसकी मैं आपको पैनल गैप और फिट एंड फिनिश दिखा देता हूँ। देखो कितनी मस्त आपको देखने को मिलेगी, बट ऐसी क्वालिटी आपको मारुति में देखने को नहीं मिलेगी। और ऐसा तो है नहीं कि भाई जेड एक्स आई में चेंज हो जाएगी तो बॉडी लाइन सारी सेम होने वाली है। और मेरे को ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं आपकी बॉडी की एरोडायनेमिक को भी अफेक्ट करती है। नेगेटिव पॉइंट की अगर हम अपनी तरफ चले तो यह है इसके टर्न इंडिकेटर, आइस क्यूब वाले आपको एल एक्स आई वेरिएंट में मिलेंगे। हालांकि ये वाला फीचर ऐसा नहीं है कि आपको टॉप मॉडल में भी सेम ही मिलता है, अपनी हेडलाइट के साथ ही डी आर एल के साथ ही टर्न इंडिकेटर मिलेंगे। एल एक्स आई में इन्होंने थोड़ा सा डिफरेंस देने के लिए ऐसा करा है, जो कि मेरे को पर्सनली काफ़ी बेकार लगता है, बट काफ़ी सारे लोग को अच्छा लगता है। जैसे भाई अपने मैकेनिकल जुगाड़ू पंकज भाई, उन्होंने बताया था कि भाई उन्हें ये वाला ज़्यादा अच्छा लगता है डिज़ाइन। नेगेटिव पॉइंट की अगर हम तरफ चलें तो भाई वो है इसका एंटीना। ये देखो 2021 तक ये गाड़ी आ रही है और इतने साल से भी आठ नौ लाख रुपए लगाने के बाद भी एक बलेनो जैसी गाड़ी आपको बैक साइड में शार्क फिन एंटीना दे देती है। देखो हैचबैक के लिए ठीक लगता है फ्रंट में क्योंकि वो थोड़ी सी आपको मतलब स्मॉलर लुक देती है, बट देखो पोलो भी भाई पीछे ही दे रही है। बट यार एसयूवी में आपको पीछे ही देना चाहिए क्योंकि ये ना थोड़ी सी गाड़ी को छोटा बनाती है देखो। और वो भी भाई आगे दे रखा है, पीछे दो तो यार कम से कम हम अपने हिसाब से मॉडिफाई करवा के पीछे शार्क फिन तो लगवा लें, बट ऐसा कुछ ऑप्शन नहीं मिलता आपको। ब्लैक कलर का जेड एक्स आई प्लस में भी सेम ही मिलता है, शार्क फिन आपको नहीं मिलेगा। फोर्थ नेगेटिव पॉइंट है भाई अपना, एक बार देखो गेट बंद करके दिखाता हूँ मैं। ये देखो panel gap between door and the dashboard, ये क्या है भाई, ये मैं आपको बताता हूँ। देखो जैसे गेट अब हमने बंद कर दिया तो इसके बीच में आपको बहुत सारा देखो पैनल गैप देखने को मिलेगा, दिख रहा है, एक उंगली इसमें बीच में चलेगी। इसका पता है क्या, देखो लुक तो इससे देखो खैर खराब हो ही रही है, बट इसकी सेकंड चीज एक और मैं आपको बता दूं, देखो जैसे जब आप अपनी गाड़ी अस्सी नब्बे सौ की स्पीड पे या एक हाईएस्ट स्पीड पे अपनी गाड़ी चलाते हैं तो भाई इसमें से ना ऐसा लगता है जैसे इसमें से हवा आ रही हो, मतलब एयर प्रेशर, एयर की हवा इसमें से, मतलब अगर आप यहाँ पे हाथ लगाओगे ना तो ऐसा फील होता है, पता नहीं भाई सच में आती भी होगी कि यहाँ पे हवा आ रही है, एयर लीकेज हो रही है एक तरीके से। पता नहीं भाई इनकी फिट एंड फिनिश क्वालिटी कितनी अजीब है। मैंने जैसे आपको वोक्सवैगन पोलो खड़ी है इसकी दिखाई भाई, इतनी मस्त आपको जर्मन गाड़ी की फिट एंड फिनिश आपको इतनी मस्त मिल जाती है उसमें, बट इसमें तो आपको ऐसे मिलेगा। देखो यहाँ से प्लेन है, बट जब मैं डोर बंद करता हूँ तो देखो पता नहीं भाई क्या सीन है। तो एक तो ये क्वालिटी होगी, जेड एक्स आई प्लस में भी आपको सेम ही क्वालिटी मिलेगी। अगला अपना नेगेटिव पॉइंट भाई कार का क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ, वो है भाई इसका डैशबोर्ड। देखो वो वाली चीज लुक लुक्स वाइज तो देखो ये ओल्ड हो ही चुका है, उसमें तो कोई शक है नहीं। आ, ये वाला डैशबोर्ड 2016 से चलता आ रहा है, पहले इसकी डीजल वेरिएंट्स में आता था, उसके बाद इसका फेस लिफ्ट निकाला मारुति ने जिसमें इसकी कॉस्मेटिक चेंज कर दिया, हेडलाइट वगैरह और टेल लाइट में एलईडी दे दी थी, ग्रिल चेंज करी थी। बट भाई जो लोगों की उम्मीद थी ना सनरूफ, वो तो आई नहीं, वो तो खैर छोड़ ही दो, सनरूफ तो खैर मारुति क्या ही देगी। जो इसका डैशबोर्ड था वो भी सेम था। और भाई ये भी जाहिर सी बात है कि अगर आपका डैशबोर्ड सेम होगा तो उसकी क्वालिटी भी सेम होगी। इसकी प्लास्टिक क्वालिटी इतनी बेकार मिलती है ना आपको, बेकार तो नहीं बोलूंगा, मतलब बिलो द एवरेज मिलती है आपको, ये मानो। आठ नौ लाख रुपए जब आप अपनी गाड़ी में लगाते हो तो आप ये एक्सपेक्ट करते हो कि एटलीस्ट रैटलिंग वॉइस आपको अपनी गाड़ी में नहीं आए, रैटलिंग साउंड। गाड़ी अभी चलिए बारह हज़ार, हालांकि मेरी गाड़ी में इतनी ज़्यादा रैटलिंग साउंड नहीं आती, बट यार काफ़ी सारे जो यूज़र है ना brezza के ओल्ड, जिन्होंने सोलह मॉडल है, सत्रह मॉडल है, अठारह मॉडल है, उन्होंने भाई ये चीज़ शिकायत करी कि इसकी भाई यहाँ पे ना बहुत गंदी आवाज़ आती है, मतलब इसका एक तरीके से अगर मैं बोलूँ तो बजती है गाड़ी। इसके पैनल्स देख लो, पिलर वगैरह, इसके पिलर में से पता नहीं कहाँ से आवाज़ आती है, ऊपर से पता नहीं कहाँ से आवाज़ आती है। जो सनग्लास होल्डर वाली जो जेड एक्स आई प्लस में फीचर आता है उसमें यहाँ से भी बजती है गाड़ी, पता नहीं भाई। एक तो ये वाला पॉइंट हो गया। चलो नेक्स्ट नेगेटिव पॉइंट है अपना रियर सीट। देखो रियर सीट में हेडरेस्ट इसमें नहीं मिलता, वो तो एक खैर आ, मतलब नेगेटिव पॉइंट है ही, वो तो कोई बात नहीं। मैंने बाहर से आफ्टर मार्केट हेडरेस्ट इसमें लगवा रखे हैं, अगर आपने ये वाली वीडियो नहीं देखी तो वो आप यहाँ पे आई बटन में जाके देख सकते हैं, फिर लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन, वो भी आप जाके देख सकते हैं। और साथ ही साथ ये डोर हैंडल को ऐसे से और ऐसे कैसे करना है मतलब इसकी सारी रस्टिंग कैसे हटानी है, सिर्फ़ दस रुपए में उसका भी वीडियो का लिंक यहाँ पे आ रहा होगा, वो भी आप ज़रूर से जाके देख सकते हैं। फ़िलहाल बात करते हैं अपने नेगेटिव पॉइंट की। नेगेटिव पॉइंट क्या है? ये ना भाई आपको सीट बिल्कुल अप स्ट्रेट मिलती है मतलब बेंच टाइप की आपको मिलती है। देखो कंफर्ट नो डाउट अच्छा है गाड़ी का कुशनिंग वगैरह देखो या कुछ भी चीज़ देख लो आप, वो अच्छी मिलेगी। बट इसका जो पोस्चर है ना सिटिंग पोस्चर थोड़ा सा अपराइट की तरफ़ हो जाता है, जो कि आपको लॉन्ग जर्नी में दिक्कत दे सकता है। तो एक ये वाला नेगेटिव पॉइंट हो गया, जो कि जेड एक्स आई प्लस में भी सेम ही मिलता है। एक और नेगेटिव पॉइंट भाई यहीं से जुड़ा हुआ, वो क्या है, वो मैं आपको एक बार अंदर बैठ के दिखा देता हूँ। आपको पता होगा कि काफ़ी सारी गाड़ियों के ना बेस मॉडल में जैसे बलेनो हो गई, उसमें आपको यहाँ पे चार्जिंग सॉकेट तो मिलता ही मिलता है। और जैसे भाई ग्रैंड आई टेन नियोस वगैरह हो गई या फिर आई ट्वेंटी वगैरह हो गई, उसमें आपको भाई रियर एसी वेंट्स का भी ऑप्शन मिलता है। हालाँकि सेंट्रो जैसी गाड़ी में देने लगी यार हुंडई, ये पता नहीं मारुति अपनी brezza जैसी एक प्रीमियम जो इनकी गाड़ियाँ ये मानते हैं प्रीमियम हो एस क्रॉस हो गई, brezza हो गई, उसमें आज तक भी भाई गाड़ी में आपको रियर एसी वेंट और रियर चार्जिंग सॉकेट का ऑप्शन आपको नहीं मिलता। हालाँकि फ्रंट में तो देखो ऑब्वियस है कि मिलेगा, बट यार पीछे भी होना चाहिए ना, जब पीछे लोग बैठे हैं तो आप एक आठ नौ लाख रुपए लगा रहे हो तो बेस मॉडल है, चलो बेस मॉडल मान ले, लेकिन इसकी तो जेड एक्स आई प्लस में भी ये वाला फीचर आपको नहीं मिलेगा। हैंड रेस्ट दे रखा है बट यहाँ पे कोई फीचर नहीं, और एयर प्योरीफायर जैसे फीचर तो भूल ही जाओ मारुति में। नेक्स्ट नेगेटिव पॉइंट जो गाड़ी का है वो है भाई सबसे बड़ा है ब्लाइंड स्पॉट। ये जो जगह दिख रही है ना, ये देखो ट्विटर प्लेसमेंट की जगह दे रखी है आपको, और ये एक भाई काफी मोटा सा पिलर दे रखा है जो कि आपकी ड्राइंग में ना बहुत तगड़ा इफेक्ट डालता है। इफेक्ट मतलब इन द सेंस खराब इफेक्ट डालता है, अच्छा नहीं डालता। क्यों? क्योंकि देखो जब हम यार गाड़ी सीधी चला रहे हैं तो, तो नो डाउट यार आपको पता कोई दिक्कत होती नहीं है, बट जब हम राइट टर्न करेंगे या फिर जब हम लेफ्ट टर्न करेंगे, खासकर ये राइट वाला, लेफ्ट वाला तो आपको फिर भी दिख जाएगा, लेकिन ये राइट वाला और भाई एक ये मिरर, अभी एक बार मैं आपको की लगा के दिखाता हूँ इसके ओ आर वी एम का साइज कितना बड़ा है। देखो ग्लास एरिया आपको ओ आर वी एम का बस यहीं तक मिलेगा, बट ये जो इसकी प्लास्टिक है इतने पता नहीं कैसे से डिजाइन उन्होंने बनाया है, पूरा भाई ऐसे दे रखा है। जब आप अंदर से बैठोगे ना तो अगर ये इसकी साइड से कटिंग कर देते तो हमें कम से कम एटलीस्ट यहाँ का तो व्यू मिलता है, जैसे बलेनो वगैरह में मिलता है, बट इन्होंने यहाँ पे कोई सुधार नहीं कर रखा। ओल्ड स्विफ्ट वाला यहाँ पे ओ आर वी एम दे रखा है, प्लस यहाँ पे भी आपको कोई ग्लास वगैरह का ऑप्शन नहीं मिलेगा। क्वार्टर पैनल जिसे बोलते हैं ना, यहाँ पे छोटा सा कांच का एक पोर्शन दे देते हैं ताकि आपका ब्लाइंड स्पॉट ना मिले, बट भाई यहाँ पे आपका बहुत तगड़े वाला ब्लाइंड स्पॉट बनता है यहाँ से लेके और पूरा ही शीशे तक, तो आपको अंदाजे से गाड़ी चलानी पड़ेगी, टाइम के साथ आदत बनेगी। नेक्स्ट पॉइंट है अपना भाई एम आई डी से जुड़ा हुआ है, वो क्या है देखो स्टीयरिंग कंट्रोल की मैं बात नहीं करूँ क्योंकि Z X I plus V X I या जिसे भी स्टीयरिंग कंट्रोल चाहिए वो अपना अपर वेरिएंट ले सकता है, मेरे को उससे कोई शिकायत नहीं होगी। मेरी शिकायत कहाँ है भाई, ये देखो यार एम आई डी कंट्रोल करने के जो बटन वगैरह होते हैं वो भाई यहाँ कौन देता है यार, ये ओल्ड टाइप स्विफ्ट वगैरह में आते थे यार, मतलब मारुति यार कब सुधरेगी इन चीज़ों से छोटी छोटी। कम से कम यार एम आई डी कंट्रोलर जो होते हैं वो तो यार इस साइड होने चाहिए, थोड़ा सा प्रीमियमनेस तो लगेगी यार। चलो ये तो मत दो आप, कोई बात नहीं, वी एक्स आई में हम ले सकते हैं, बट इसका तो आप जेड एक्स आई प्लस वालों को भी ऑप्शन नहीं दे रहे, जो बंदा अपनी गाड़ी में ग्यारह बारह लाख रुपए लगा रहा है। अरे कब तक चलेगी भाई गाड़ी, पेट्रोल गाड़ी पंद्रह साल चलती है तो क्या अगले पंद्रह साल तक हम यार यही यूज करते रहेंगे क्या?
फेसलिफ्ट की उम्मीद ये थी कि भाई फेसलिफ्ट में कुछ तो सुधार करेगी, इन्होंने कुछ सुधार नहीं करा, पंद्रह सौ सीसी का इंजन दिया छोटे मोटे कॉस्मेटिक चेंज करे और अपनी सेम सेम डिज़ाइन में गाड़ी को लॉन्च कर दिया। नेक्स्ट नेगेटिव पॉइंट है अपना भाई ट्रांसमिशन से जुड़ा हुआ। ट्रांसमिशन से मैं क्यों बोल रहा हूँ? जैसे कि आप लोग को पता होगा, मारुति की brezza में एस क्रॉस में और सियाज और अर्टिगा में और एक्सएल सिक्स में, इन सभी गाड़ी में आपको मिलता है मारुति का 1.5 लीटर 1462 सीसी का पेट्रोल इंजन, जो कि प्रोड्यूस करता है 105 bhp 131 न्यूटन मीटर का टॉर्क। बट इसमें गाड़ी में मिलते हैं आपको पाँच गियर, सिक्स्थ गियर की भाई हाईली रिकमेंड है भाई, सब लोगों का यही फीडबैक है। जब भी मारुति फीडबैक लेते हैं भाई, सभी लोगों का ये कहना है कि भाई इन गाड़ियों में तो दो भाई पाँच गियर से ज़्यादा छठा गियर कहाँ है, क्योंकि भाई पाँच गियर की रिक्वायरमेंट बिल्कुल है, बड़ा इंजन है और गाड़ी भाई जैसे आपको पता है भागती है, एसयूवी गाड़ी है, कॉम्पैक्ट एसयूवी की रेंज में ये गाड़ी आती है। हालांकि इसके कंपटीशन में जितनी भी गाड़ी आती है डीजल में, मान लो आई ट्वेंटी वगैरह हो गई या फिर किया सेल्टोस हो गई, सोनेट हो गई, जितनी गाड़ी इस रेंज में आती है भाई वो छह गियर देती हैं। आप कहाँ दोगे यार, कब दोगे मारुति वालों? मतलब क्या मतलब हम स्विफ्ट वाले पांच गियर मतलब ऑल्टो के टाइम से चलाते पांच ही गियर में घिसते रहेंगे क्या यार? ये तो एस क्रॉस में भी नहीं देते भाई, जेड एक्स आई प्लस में भी आपको पांच गियर मिलते हैं, डीजल वेरिएंट में भी इनके यही पांच गियर मिलते थे। पता नहीं क्या सीन है यार इनका, छठे गियर की रिक्वायरमेंट यार इन पे ना इंजन बनाना नहीं आता, नहीं बना नहीं सकते इंजन। इतना हाईली रिकमेंडेड है भाई, सौ एक सौ बीस जाने के बाद तो ऐसा लगता है कि भाई छठा गियर कहाँ है, मांग रही है भाई पूरा, मतलब आरपीएम तीन चार हजार तक चले जाते हैं, उसके बाद कहाँ जाएंगे हम। ये कुछ भाई मैंने आज आपको बताया नेगेटिव पॉइंट, अगर आपको पॉजिटिव पॉइंट ढूंढना है तो भाई यहाँ पे आई बटन में लिंक मिल गया होगा, डिस्क्रिप्शन में आप जाके देख सकते हो। और गुड क्वालिटी का टायर फोम स्प्रे लेना ना भूलें। इस प्राइस रेंज में इतना सारा मतलब 650 एम एल की इसमें वॉल्यूम जो है आपको मिलती है और बारकोड वगैरह ऑथेंटिसिटी की सारी चीज़ें मिलेंगी, लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, सारी डिटेल्स आप जाके ऑर्डर प्लेस अपना कर सकते हो और आप भी यूज़ कर सकते हो। Good quality tyre foam spray. Video अच्छी लगी तो वीडियो करना लाइक, चैनल को करना सब्सक्राइब, कमेंट करके जरूर बताना आपको कौन सा फीचर इसमें या फिर कौन सी नेगेटिव चीज़ सबसे अच्छी लगी, मतलब बेकार की सेंस में बता रहा हूँ मैं। तो मिलते हैं एक और ऐसी नई वीडियो में, बाय।